तो स्वागत है आपका अपने इस चैनल Medically Gyan में। आज हम लेके आए हैं आपके लिए एक और टॉपिक। आपने देखा होगा कि डेंगू वगैरह के अंदर प्लेटलेट्स डाउन हो जाती है और घर वाले बूढ़े बुजुर्ग कहते हैं कि जा मेरे घर से चार पांच प्लेटें लेके जा और उसको दे आ, ये प्लेटें कम होती है, हम बढ़ा देते हैं, हमारे घर में बहुत प्लेटें पड़ी है। तो इसी को ही अब करेंगे आज कि ये प्लेटलेट्स होती क्या है या फिर SDP और आरडीपी में क्या फ़र्क है। इसका एक प्रोसीजर का वीडियो इसके अंदर रखेंगे, तो पूरा प्रोसीजर पूरा वीडियो देखिएगा, आपको कुछ ना कुछ तो जानकारी मिल ही जाएगी। तो सबसे पहले आता है आरडीपी। उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि एक सिंगल ब्लड यूनिट जो होती है उसमें कितना ब्लड कोई निकालता है। आपने ब्लड दिया तो कितना निकाला उसने, तो ये साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ एम एल ब्लड निकाला जाता है। मेनली ये साढ़े तीन सौ इसलिए निकलता है, कुछ ऊपर होता है ताकि कुछ जांचें वगैरह की जाए, तो ये साढ़े तीन सौ एम एल का एक यूनिट माना जाता है। इसके बाद आरडीपी पे चलते हैं। तो आरडीपी क्या है, SDP आरडीपी दो चीज़ें होती है। तो रैंडम डोनर प्लेटलेट्स होती है आरडीपी। ये होती क्या है, जब कोई एक आदमी ने ब्लड दिया, सिंगल ब्लड यूनिट दी, उसके अंदर से चार से छः घंटे का एक प्रोसीजर होता है जिसमें सेंट्रीफ्यूजन किया जाता है, जिससे क्या करता है उसमें से छः सात हज़ार प्लेटलेट्स निकल जाती है, पाँच छः सात अकॉर्डिंग टू bloodgroup या ब्लड डोनर जो होता है उसकी प्लेटलेट्स के अकॉर्डिंग ये मिलती है आपको। तो आरडीपी क्या है, एक पेशेंट ने ब्लड दिया, पेशेंट सॉरी किसी ने ब्लड दिया, स्वस्थ आदमी ने, उसमें से क्या किया, सेंट्रीफ्यूज के द्वारा प्लेटलेट्स अलग की गई। चार से छः घंटे का टाइम लगता है इसमें। एक आरडीपी का मतलब होता है छः से सात हज़ार प्लेटलेट्स। दूसरा SDP. अब SDP क्या है, सिंगल सिंगल डोनर प्लेटलेट्स होती है। एक सिंगल डोनर ही क्या करेगा, इसको प्लेटलेट्स देगा। ये एक बार में ही होता है, इसमें करीबन पैंतीस मिनट, चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट से एक घंटे तक टाइम लग जाता है इस पूरे प्रोसीजर में। इसी के बारे में आज हम पूरा खुल के पढ़ेंगे अच्छे से दबा के। तो देखिए अब इसके अंदर है कि होता क्या है, एक घंटे का प्रोसीजर होता है। इसके अंदर आपने क्या किया, एक मशीन होती है जिसके अंदर पेशेंट को एक किट लगी होती है, इसमें पेशेंट के ये किट लगती है, किट के साथ में सिरिंज लगती है सोलह नंबर गैस की, वो वेन में लगती है। उसके अंदर तीन वे होते हैं, एक से ब्लड आता है, एक से जाता है और तीसरे में फ्लूइड जो पेशेंट को एक रिप्लेसमेंट थेरेपी की तरह मिलता रहता है। जब भी एक प्लेटलेट्स होती है उसके अंदर तीस से साठ हज़ार तक प्लेटलेट्स निकलती है एक में, ठीक है, एक आदमी से। और ये घंटे भर का प्रोसीजर होता है, जिसमें ब्लड पूरा का पूरा आदमी में वापस आ जाता है। तो आरडीपी जिसके अंदर छः एक हज़ार होती है, पाँच भी हो सकती है, ठीक है, और SDP के अंदर साठ हज़ार तक होती है। तो दस आठ सात आठ आरडीपी जो होती है वो एक SDP के बराबर होती है। कॉस्टली आरडीपी आपको चार सौ रुपये से आठ सौ रुपये तक मिल जाती है, बट SDP आपको दस हज़ार से लेकर चौदह हज़ार तक मिलती है। इसके लिए अलग से प्रोसीजर होता है, किट आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना प्रोसीजर। तो इस प्रोसीजर के अंदर आपको दिखाई दे रही है ये मशीन, ये SDP निकालने के लिए मशीन होती है। ये डोनर है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये मैं हूँ और कोई और नहीं मिला था तो मुझे ही करना पड़ा। इसके अंदर देखिए सीरिंज लगी हुई है आपके वेन के अंदर, और यहाँ से ये सिंगल है बट आगे तीन हो जाती है ये, जिसके अंदर से एक के अंदर ब्लड आता है, एक से जाता है, और थर्ड के अंदर फ्लूइड आपके रिप्लेसमेंट थेरेपी के रूप में आपकी बॉडी के अंदर जाता है। तो ये पूरा प्रोसीजर होता है। और ये जाके कहाँ मिलती है, ये एक किट लगी हुई है जिसके अंदर ये सारी वायर when वगैरह से निकली हुआ ब्लड वगैरह इसके अंदर जाता है। और ये आपका मशीन के अंदर का एंटी इंटीरियर होता है, इसके अंदर मशीन लगी होती है जिसके अंदर ये अलग होता है, pletlets अलग होती है। इसके अंदर प्लाज्मा pletlets प्लाज्मा प्लेटलेट्स सब कुछ इसके अंदर अलग किया जाता है। ये एक मशीन होती है जो आजकल नॉर्मल चल रही है। ये जो किट लगी होती है इसका रेट चार हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार तक अलग अलग कंपनियाँ वो प्रोवाइड करती है, इसके अकॉर्डिंग इसका रेट बढ़ जाता है। ये आपके पास में सामने एक डिस्प्ले है जिसके अंदर पता चल रहा है कि कितनी आई है कितनी नहीं आई है, ठीक है। इसके बाद मशीन के अंदर आपने देख लिया है सारा कुछ प्रोसीजर, ये इस तरीके से होता है। ये ब्लड जाना आना, ये SDP लेने का पूरा प्रोसीजर है जो आपके सामने है। इसके द्वारा ही आप डेंगू मरीज या किसी मरीज को pletlets देते हैं, ठीक है। इसके अंदर डोनर होता है, एक रिसीवर होता है, और ये बहुत एक घंटे का प्रोसीजर इसमें सारा हो जाता है। आपका खून आपके अंदर आ जाएगा। बेनिफिट सुनिए, अगर ये प्रोसीजर आप करते हैं तो आपको इसके बहुत बेनिफिट होते हैं। जैसे कहते हैं ना खून देने से बढ़ता है, तो एक pletlets क्या होती है, तीन दिन के अंदर, चार दिन के अंदर वो मर जाती है, ख़त्म हो जाती है। लाइफ साइकिल पता है ना आपको, तो उसके अकॉर्डिंग अगर आप ये दे देते हैं तो वो जैसे ही दूसरी बॉडी में जाता है वो सेल, तो वो उतने ही दिन वापस से रिकवरी करती है। इससे पेशेंट के अंदर इंक्रीमेंट होता है। प्रेग्नेंट वुमन हो गई, बोन मेरो किसी की डिजीज़ हो गई, ऑपरेशन हुआ है, ओल्ड एज हुई है, डेंगू वायरल कुछ मर्जी हुआ है, तो इसके अंदर pletlets दी जाती है। तो ये आज का हमारा प्रोसीजर था। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट में बता दीजिए अच्छा लगा या नहीं लगा, थोड़ा बहुत तो पता चलना चाहिए ना। तो thank you very much, मिलते हैं अगली वीडियो में।